पर कुछ महिलाएं हैं जो मोदी जी जी रैली में आई हुई हैं मोदी जी का खुला समर्थन करती है इनका कहना है कि अपना घहर का सारा काम-धाम छोड़के यहाँ पर आई हुई हैं लेकिन कुछ समस्याइँ हैं जो महीलाएं बता रही है अग लड़की बच्चे हैं पढ़ाई लिखाए लिए पैसा भी नहीं हो सकता हुथ आनपढ़ी महिला के काम में कोई नहीं मिलता तो पढ़ी महिला जाहिए लगना है मोधी जी की बहुत सारी ओजनाएं हैं जो महिलाओं के लिए काम कर रही है काम के बहुत से लिए कर रहे हैं मोटी जी के राइली निकाली के चुना हुआएगा पैसे नम मिले लेकिन अभी पिछले बार भी जब मोदी जी आये थे यहां परेड ग्राउंड में ही तो उन्हों ने आप लोग भी आई थी तो उन्हों ने उस समय भी घोषण किया था कि हर जो ग्रुप चल रहा है हर उनको और ज्यादा ससक्ति करन उनका किया जाएगा महिलाओं को आगे बढ़ाने कोशिश की जाएगी अपके दाल तेल का पैसे पहुच गया है मगर आप तलुक दाल तेल का पैसे हम लोग नहीं पाए ऐसे पल्लेदारी करता है वहां से मोदी सरकार दे दे थे निया रात दिन दोड रही है कुछ मिल नहीं रहा है कुछ नहीं मिल रहा है है हम लोग सरकार जिताएंगी हर राज हमका लोग कुछ मिले चाही नहीं ले जाते हैं तो आंगनबाडी की समस्या हर जगा है आंगनबाडी में जो भी बच्चे जाते हैं जिन बच्चों को नाम लिखा हुआ है एक बड़ी समस्या है जो कि हर जगा देखने को मिलती है कि वहाँ पर जाने वाले जो बच्चे हैं पहली चीज तो ये कि वहाँ जो रिष्टर बना हुआ है वह कभी भी उतनी उपस्थित नहीं होती है दूसरी चीज जो भी रासन जो भी पोशन पोशक आहार भेज़े जाते हैं उपर से हाँ जो वह भी ही ऊंसक्ता कोने तरह Fiona का पाहु देने से कोई फाइदा ही नहीं है जबकि पोशक आहार लाभार्थि तक ना पहुंसते हों वहाँ पैसा पना लह लेता जो बलाक माता लागक पैसा भी पैसा कुल पैसा बलाक वाले रोक लेते पताना जिलेस नहीं आता है, पताना बीस रोकते हैं, हम लोग को पता है नहीं चलता है, साल साल भर पैसा मिलेने को होई जाता है पैसा रोक लिया जाता है ना ब्लाकस्तर वाले पैसा देते हैं ब्लाकस्तर वाले कहते जिलास्तर से पैसा रुका हुआ है यह सब समच्छाएं हैं जाए है इस बात पर अपना गुस्ता दिखा रही है कि इनकी ड्यूटी बराबर नहीं लगती है, और वो महिलाएं जो मोधी सरकार के नीटियों पर काम कर रही है, मोधी सरकार को आगे बढ़ाने काम कर रही है, अगर उनके साथ ये चीजे होती रही तो हो सकता है कि आने वाले समय में ये दूसरी तरफ एक नया मोड ले लें और उससे बदलाओ की स्थिती देखी जा सकती है, आपका क्या कहना दादी? आप पड़े लिखी नहीं है, खपड़ा चू रहा है, तो सरकार को कालोनी दे रही है, उसका लाभाब को क्यों नहीं मिले है? जानी वाले लिखी दिए घरी भाले लिख दीूपाई। आपको नहीं मिला है, सुनीता डेविक नहीं मिला है। सबके जाए मिल रहा था सौयाले के लिए उपलबड़ा को डेवी कहा जाए बूलास बश्तंबना सौनित डेवी कहा जाए उनको संचा आणह ही रहा है जो करीम महिलें कहा सबके लिए गए पढ़ाए लिख्या देटांगे महिले पने बच्चे को नच को इसको पढ़ाई लिखाई करें तो इनका कहना है कि मोधी सरकार महिलाओं को लड़कियों को पढ़ाने-लिखाने पैसा दे गश्डे जिससे कि वो बराबर पढ़ सके अच्छे डंग से पढ़ सकें और आगे बढ़ सकें क्योंकि जो 35 जार रुपए दिये जाते विवाह के लिए 35 जार परियाप्त नहीं है ऐसा पर कहना है हाँ उसके कोई नहीं है और पैसा बढ़ाई ये कन्यादान में पैसा बढ़ाई जाना चाहिए अभी आप एक साधी हो गए कह रहे हैं फारम भरा जाए सर में कार्ड पर पैसा बंद हो गया हर एक कार्ड पैसा लगा लगा है बनवाई ले हैं मोधी सरकार पैसा उते ही नहीं तो यहाँ पर महिलाओं का तरह तरह कारोप है इस पर कही ने जद्यान देने गयरृत है और इन महिलाओं की समया पर ध्यान देते हुए इनको कई न कई ठीक करने की अरुष है जिसे की आने वाले समय में भी ये महिलाएं आगे इसी तरह से काम करती रहें और इसी तरह से बिल्कुल दादी बिल्कुल हम पूरी कुछ करेंगे दादी